नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंगिता पाल विडिंग के शुरुआत करते हैं शनिवार की रात पटियाला के पासी रोट पर तीन अग्यात लोगों दौरा कॉपर वायर आपको बदाने की वैपारी की हत्या करने का मामला सामने आया है वैपारी समीर के साथ में उसका दोस्त कृष्णा भी था जिसने मामली के जानकारी देते हुए बताया की तीन लोगों द्वारा गारी का दर्वाजा खोल कर पहले समीर से मारपीट की गई और उसके बाद में हवाई फायर भी किया गया मौका देकर कृष्णा गारी छोड़ कर भाग निकलता है आरोपी समीर को गारी से बाहर फेक कर आगे जाते हैं तबी गारी का एक्सिदेंट हो जाता है तीनों आरोपी गारी छोड़ कर भाग जाते हैं पोलिस को गारी से प्रिस्टल और एक मोबाईल और एक मैगजीन भी कर दामा थोई है स्टीजिदा फॉल है इसके फाइर की मतला हुआई फाइर किते हैं समीर दिमारे किने कि लोग से तिन गुदरिस की वनाने निकाब को सिके जार नहीं पाया हुए श्यार कि थे अपना अपना तूमने देखे ने हूँ हिंगु इस इसज़ता श्यार्व करें दोटा देखें सब्सक्राइब करते हैं जिसे में डाड़ हो गया है तो थाना सीवल लाइन मूरा तो लाकू दोगोजेंट में से नाया सब्सक्राइब पासी रोट इंगार्मेंट पागद सामने है एक गड़ी एक्सिडेंट होई है बाते जदो मौकत पासे चेक किता गया तो अनू कंपी इ सब्सक्राइब नाम ये बंदे ते जानले हों हमलाव ऐसी है और उनू कुलम भी ऐसी आवास्ट रिश्यप करता कि जित्ते ओधी मौत हो गई है मौके ते तुसी देखो गड़ी काफी जदे अक्सिडेंट होया है और मौके देशानों एक एमटी मैग्जीन और एक एमटी स सिद्धू के समर्थन में किसान जथे बंदियों द्वारा पट्याला घरेंडी जटा टोल प्लाजा पर धर्ना प्रदर्शन किया कैस मौके पर आपको दाड़े के जगतार सिंग हवारा की पिता गुरुचरन सिंग ने कहा कि जिस प्रकार भाना सिद्धू पर सरकार लगात किसानों ने मोर्चा खोल दिया है और टोल प्लाजा पर प्रदर्शन किया है और सरकार पर जम कर निशाना भी साधा के आप तस्वीरे भी देख सकते हैं यह तस्वीरे पट्याला की टोल प्लाजा की हैं जहां पर किसानों ने मोर्चा खोल दिया है और अपनी मांगों को ल मैं रात इंसपेक्टर सादर नो फॉन लाया मैं अपनी जानकार जेती के मैं जहदार जिफ्तार था हमारा इवाफी गोलना मेरी किछ़्या के सवेरे मैं उन्हों नास्ता प्रामा दो प्राउं थे उन्हों जाके पाने सिती कुन करामा उना ने मेरे नाड़ बादा करया कि बिजुर्गों मैं सवेरे था उनु दसाना जुरूर तभी ये मंग नी करांगा। पश्वों से तंग आकर किसान अवारा पश्वों से भरी चॉलिया मार्केट कमेटी कारयले भवानी गड़ से लेकर आए किसानों ने कहा कि ये अवारा पश्वों हमारी फसलों और परजातियों को बरबाद कर रहे हैं। गौशाला प्रबंद कहते हैं कि उपायुक से पत्र लेकर आओ और पैसे की मांग करते हैं। प्रबंद करते हैं। प्रबंद करते हैं। ते से आज रत्ता ने कोई तुसी अनलो भी कोई रेकर दीन फारी होंदियागी। पत्ता मंगो फाली पाली हुए फासला जी बरबाद हो रहे हैं। यहां हल कोई होना जीना सरकारान नूँ यां डीसे साब भी हाल करना जीना। बढ़िंडा के श्री दमदमा साहिब में आपको बदा रेकी जजीपी के रास्टी सचीफ दिग्विजय चोटाला ने पहुचकर मत्था टेका है दिग्विजय चोटाला ने सभी को सिक्स जगत के महन युद्धा श्रहिद बाबा दीप सिंग जी के जन्मदिवस की बदाई दी और कहा कि मैं अपने आपको भागिश्वाली समझता हूँ कि आज बाबा दीप सिंग के जन्मदिवस के दिन ही उनके रिस्तान तव्त श्री दमदमा साही पहली बार नत्मस्तक होने का मौका मिला उन्हें ये भी कहा कि हर्याड़ा के लोग आमादी पाटी को मू नहीं लगाएंगे क्योंकि आपको लोग बहुत जादा देख चुके हैं आपने चुनाब से पहले काफी वादे की लेकिन उनमें से किसी को भी पूरा नहीं किया तो वहीं इंडिया गडवन्धन पर पूरा निशाना साधा है आज सिक्कों के प्रोधा बाबा दीट सिंग जी के जनम दिवस के शुब प्रक्षपर आज हमने सब में मता तिका है याँ और प्रदेश की देश की किसान की करीब की मजदूर की समृद्धी के लिए आज दूआ मांगी है रातना की है और मेरे को पहली बार आने का स्वभा अगे हासिल हुआ नया भारी हूँ सभी का पूरी कमेटी का जो अच्छे दर्शन आज नहां पर गोई और फिर से बाबा दीट सिंग जी के जनम दिवस की देड़ सारी जो है शुब कामना है देता हूं कुदा ही कॉंग्रिस कारिकरता कृष्ण कुमार ने आमादी पार्टी से जुड़े लोगों पर मारपीट और हमला करने का आरोप लगाया है गायल कॉंग्रिस कारिकरताओं को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया पीडित का भी कहना है कि वैपारी रंजिश के चलते हमली की वारदात को अंजाम दिया है गायल ने भी बताया कि वो गरतन दिवस के दिन समहरों के बाद में अपने घर जा रहा था तब ही कुछ लोगों ने उस पर हमला किया जिसमें आप अध्यक्ष को बेटा और भतीजर शामिल है कृष्ण कुमान ने भी बताया कि वो पटाके का कारुबार करता है और आरोपी भी पटाको का भी कारुबार करते हैं और जिसके चलते हमला किया गया तो वहीं आमाध्य पार्टी के नेताओं ने भी आरूपों को सिर्य से खारिच करते हुए कहा कि राजनेतिक लाब उठाने के लिए पार्टी का नाम लिया जा रहा है लाल पर इस पूरे मामले की जाज कर रही है करें दो तो तो पर जाज कर दो तो अधिर ने जिम्मी तो मकी शुगरा उना ना लेना चकडा हो यह उते इरी कोटमार की तीया ना तो ना देवी शटान लगिया ने ओ माता के शल्यास तड़ा एक बंदा दाखली है गयर जिंद्रा उस्पेट्टू दोनातर अंधि जाज कर रहे है यह रोड़ ते जाज कर ना कोई ना रोड़ देते चगरा जिए तो आने वर किसा नी कार दाखले है जिस्टा जिए ले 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 यह वोद्य मताव जो कार भी यह बंदी कर रहे है भवानिगड में सुथिंता सिनानी को नमन करते हुए और पंजाबी सभ्यच्वार और इतिहास की प्रचार को भी बद्दे नज़र रखते हुए भवानिगड की अनाजमंडी में जाकिया दिखाई गई है जिसमें पंजाब के शहीदों के स्वरूप पुतलों के मॉडल को दिखाया किया जिसको देखकर पूरे भवानिगड निवासी मनमुहक हो गए और इस दरौन स्कूली बच्चे भी मौजिद रहे उन्होंने संग्रूर की विधायक नरिंदर कौर भाराज के साथ में इस जल्कियों का आनिद भी लिया बच्चों ने बताया कि इन जाकियों को देखकर उन्हें अपने पंजाब की महान शक्षियतों को जानने का मौका मिला है जो ऐसे की मदनलाल धिंगरा, श्रहिद भगर सिंग और श्रहिद सुक्तेव समेट कई महान शक्षियत की दर्शन इन जाकियों में देखने को मिले है 19 जनवरी 2024 को हालो माज़रा में हुए नाबालिक लड़की के दुशकर्म और हत्या के आरोपी को गिरफ्तार किया गया है इस मामले का मुख्य आरोपी साथ प्यपास है और उम्र 49 साल है आपको बता दे कि आरोपी को बिहार के आरा जिलिस से पकड़ा गया और आरोपी ने बच्ची को समान लेने के बहाने बुलाया और फिर उसका दुशकर्म करके हत्या कर दी है मतलत कि प्राइवेट पार्ट के आसपास नो इंश्री भी पाई गई जो कि बहुत ही दर्थनाख थी फिलाल आरोपी को गिरफ्तार कर लिया क्या है इसमें हम लोगों को बाद में बच्ची की बॉड़ी भी रिकवर हुई थी तो एकॉर्डिंगली हमने रेलिवेंट सेक्षिंस उसमें आड़ किये थे आड़ करने के बाद में हमें एक्क्यूस का कुछ क्ली मिला था तो हमारे थाने की तीनों थानों की टीम्स ने करते स्थाने के टीम ने हलो माजरा चौकी इंचार्ज के लीडर्शिप में साथ दिन और तीनों स्टेट्स को स्पैन करते हुए जिसमें कम से कम दो हफजार किलो मीटर में हमारी टीम्स पैली हुई थी और साथ दिन के बाद में इसे क्यूस को पगड़ने में सखलता पाई है और इससे ही हम केस्ट यह कोल सके है यह आरा से पकड़ा गया है डिस्ट्रिक्ट इसमें नमादा और और यह लेबर का काम करता है क्लास 7 तक पड़ा हुआ है और बहुत ज्यादा क्रिमिनल एंटिसिदेंस भी इसके हैं जहां जहां भी रहा है वहां पर चोड़ी छोटे- पंजाब नैशनेल बैंक को रास्टी ये समवंगम के बीच में तमाम चर्चा की गई है जिसमें बैंक सिस्टम को लेकर मौजुदा कर्मशारियों ने विचार में मर्श किया और साथ ही उनकी मांग भी थी कि उनके मासिक वेतन को लेकर चर्चा की जानी चाहिए क्योंकि उ हमारी लगतार बात्षी चल रही है लेकिन बात ना सुनी गई तो हमारे पास हर्ताल के अलावा कोई आखरी रास्ता नहीं रहेगा और हम हर्ताल करने को मजबूर हो जाएंगे चंडीगर जो सरकल है यहां आज काफी बड़ा सरकल है यहां आज कांफरेंस हो रहा है ट्राइनियल कांफरेंस उसके साथ-साथ हमारे जो यहां के नेता थे वो उनका रिटायर्मेंट है तो इस संदर्ब में पूरे हमारे से और हरियाना के बाकी जगा से भी हमारे मेंबर्स बात करेंगे और हमारा जो वेज डिविजन अभी चल रहा है डिसकाशन उड़े बैंकिंग सेक्टर के लिए उसके विशाय में भी हम मेंबर से अवगत कराएंगे कि क्या आगे चल रहा है क्या होने बाला है पंजाबी उनिवस्टी की चात्रा जशन दीब को और लगातार इंसाफ के लिए मोर्चे पड़टी हुई है उनके मोर्चे में अब पत्याला शिरुमरी अकाली दल के प्रधान अमित राठी भी पहुचे अमित राठी ने कहा कि चात्रों को इंसाफ नहीं मिल रहा युनिवस्टी प्रशाशन लगातार अपनी मनमानी कर रहा है और प्रेस कॉंफेंस के दुरान उन्होंने ये भी कहा किस मोर्चे के तहट संगर्श करने के बावजूद भी युनिवस्टी प्रशाशन अपनी मनमर्ची कर रहा है तीन बार जाज कमेटी बनने के बावजूद भी अभी तक छात्रों को इंसाफ नहीं मिला है लड़की ने परफैसर दे माड़े अश्लील बतीरे तो तांगा के उन्हें अपनी जान देती अठारा स्तंबर देल लाग पाग मेरे याद है के गेट बांद करके सारी समुझ बंदियां जीदे वेचे मैं जठे मंदी किसे कदा नाना लवा इस संजा जशंदीप को और इंसा पहुंची सी अधाले रंबस्रद्वी लीडिश्य पहुंची सी ते ओस देन ने याभी युश्टी दे परशाषे जिदे वेचे एसस्प टे डीसी पट्यालाने आके देखो एक आई एस एक आई पी आस परशाषे नो उन्वेश्टी सारे ने सारे विद्यार्थे नो चैनल जबरी सांबरी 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 जारे गांगा तो अनुट याभी जदों तके मसला नहीं होंदा ताम और इसे तरह रहूगा ते एसे तरह आई लड़ाई है और बठे पतर दें लड़ी हो खना में एक शादी शुदा जोड़े ने नहर में कूटकर खुदकुशी कर ली है दोनों के शरव दोरा कर आपको बता दे की नहर से बरामत किये गए हैं दोनों ने अपने हाथ एक दूसरे से बांद कर नहर में छलांग लगा दी, आपको बता दी कि प्रेमी जोड़ा, पिछले दिनों से लापता था और शुक्रवार को दोनों के शब बरामत किये गए, जवानकारी के अनुसार में तक व्यक्ति गाउं जाटाना का रहने वाला थ और दो बच्चों का पिता भी था, वो एक निजी कंपनी के बस चलाता था, पास के गाउं के रहने वाली एक विवाहिता महिला से उसकी दोस्ती हो गई थी, जो कि अपने माई के में ही रहती थी, दोनों की दोस्ती प्यार में बदल गई, बताया ये भी जाघा कि दोनों के संबंद का घरवालों को पता चुला था इस बात को लेकर दोनों के घर में कलय भी हुई थी और इस कारण दोनों ने खुदखुशी कर ली मामले समंदीर एस आई बलजीर सिंग का भी कहना है कि परिवार वालों कि ने बयान दर्ज कर धारा एक सचोहत्तर की कारवाही की गई है कि अधियर यहां डेड़बोडी सी यहां तो यहां हाफता के पहलना इन्टीमेशन इस प्रीवी करों उस्त्या लेगे है साथे मुंड़ा जिड़ा जटाने अधा थी यहां यूदी मतलग उना पाड़पूर करिये तरो तरह नहीं मिलिया का लेना यह डेड़बोडी मतलब द्राही नहीर दे विच्छों मिलियाना है किस पूजिशन दे मिलियाना है उना एक कुई लेडी सी उना रपाड़ों पेंटावना था इनना दोहान एक दूजरी बाहा जिए बनके नहीर दे विच्छाड मारती तो बोडी लिया के सिवलात्ताल उरे खन्दे इरखाती थी मोगर्चरी दे विच्छा ते होना अज जोरा पोस्टमाट मुकार के करवाके बोडी जने आना दे बारसना दे हवाले करता हमें ते दे सुन्दी यसी एक सोचो तरदीकार वाई इंजरी सी और की सी दिया हमल चले हैं आप सी एंदे की स्वंद्दी के इंजरी माज़ना है पंजाब के श्री माज़िवारा साहिब में गाउं भामा कलाके एक युवक की अमेरिका में संदिक्त परिसितियों में गोली लगने से मौत हो गई है करीब 22 साल के जस्तीप सिंग का श्रव गाउ पहुचा जिसके बाद में परिवार ने अपने एक लोते बेटे को सहरा बा बाव में शो की लहर दोरी है और हर आक नम थी प्रताब जानकारी के आपको बता दे कि प्रताब जानकारी के अनुसार किसान दरजीत सिंग मांगट का एक लौता बेटा जस्दीव सिंग पांच साल पहले बहतर भविश के लिए अमेरिका में रह रहा था अपने मामा के पा जिसकी जानकारी उन्होंने अपने अमेरिका में रहने वाले अपने चाचा को दी मौके पर पहुंचे तो जजबीब सिंग कार में मिर्ट पाया गया और उसके सिर पर गोली लेगी थी कि अपना बेटा पड़ा इवास्ते जुड़ा से पेजिए सो साल पर पीयर भी पड़ाई भी होई तो पुझ न्याइक स्टारी कमागे जड़ने आखे पर आजे बेटे ने जस्ती ने घोड़ी मारी तेन तरी दी कखना सो काल डेड़ी है यह समसान कार में इसकार गिरता गया पूरे खलके ते सोगो दी लेरा इन सारे हलका सबनों इसमसान कार आज जोन भी लास्त दसम जिकते हैं तो बहुत जुख दाई ख़वरा है तो मन अदासा अभी आहजियां कि लियां कटना हुआ है कि लान मान बच्चे है आप लेक्व तल्जन जया जहां करों गयावा इनने जाके गड़ी दवाई यह वह तुम आदेकर बीटीआं ने खोर्यानि अचार इता कोही जाँ वधियां आज है नौहीं तो थोड़कर नीजय दानिता लिए अगर ना वीडियो खाल लगी तिय आप दादी जिनार वीडियो का लिखीति या ओर दूँ तोटे टांप बाद फोन सब्चेव भूप हो गया ते डड़ी निकाविक में दुमार के मुझ दखाक है लगवेशलों तुमार के विखलों तुमार के विखलों दूमार पाता निक्ति है या ती नहीं क्योंकि सब्सक्ठार गेलोर सब्सक्रावाइग भर's किन्हीं मैसायं लगया गाल guy मेरेज़ गोई थी? नहीं मेरेज़ गोई थी? नहीं हो रहे हैं। इस लोटेश थी? किनक समा हो गया थी बेन देश? इनों हो विची साथ पसालाई। मोगा मेरेज़ रोट पर एक तेज रफ्तार कार और बाइक में भिड़त हो गई हो राथ से में बाइस साल की लखबीर कौर की मौत हो गई जबकि पती पतनी गंफीर रोप से घायल हो गई है। उन्हें एक निज़े अस्पताल में भरती कराया गया जहां पर उनका इलाज जा जाया कि उनके पास तीन लोग गंफीर हालत में आये थे जिन मेंसे दो महिलाएं और एक पुरुष शामिल है घायलों में एक बाइस साल की युवती की इलाज के दौरान मौत हो गई है और मत का लखबीर कौर महीना की रहने वाली है आपको बता दे कि तीनों महीना गाउं स से रोज एक किसान के खेत में दिहारी करने जाते थे और हाथसे वाले दिन भी तीनों दिहारी पर गए हुए थे और तब भी आपको बता दे कि उनकी बाइक कार से टक्रा गई है कि अपने खेती थे लेवर कामकार ना उदी ही पेद्रों गड़ी मूर्यों तेज बाड़ी आ रही इसी डेक डोले खांदी और अजू मुंडा जात मोटर सांते उने कच्छे लाले कच्छे लिया के भी गड़ी आने वेच मार के ते पुड़ी दी डेत हो गी है उनना दो ज कि अधे सट्टा बहुत जादे वाजिगी हैं अप्रे किस तरह करना कोई दिशा की तसीदा की किस तरह बाड़ी जानी के राइच तो होर गड़िगा मंगा के जड़ी यह निकल गया होता पुर पता नहीं लगा जी पॉसर आई है कैसा ही कि उत्समें गया व्याथ बताल चे सब्सक्राइब करना चाहिए यह कुड़ी दा प्याव मरें और चार पंज मीने हो यह बहुत मारा काम हो गया जड़ी कुड़ी देट होई है पेशन्ट एक्सिदेंट वाले देन आये ची के सड़े कोले अच एक ताँ खीले समादेशी गैस्टिंग करेशी बुरी अलसी सब्सक्राइब करेशी बुर्वान सिंग पेशेंट है जी एक अमर जी तो रहा है दोनों वहास्मेंट वाइफ है और ताली साल दे करीब है ना देवर है मैंने देह के दूने तो उनना दोना दी हाल तो ऐसे स्टेबल है खत्रे तो नहां बाहर लग रहे दोने और अजे उन महिला की महिला की मौत हो गई है और दीहारी के लिए बाइक से जा रहे थे तीनों तो इसी दोरान एक हादसा हो गया अमरसर रोट पर कार और बाइक में भीशर भिड़त हो गई है हादसा में एक महिला की मौत हो गई है तो वहीं दो लोग घायल है जिनका स्पताल में इलाज लगातार जारी है खबर मोगा से आपको बता दी कि अमरेसर रोड पर कार और बाइक की बीशर भिड़त हो गई जिसके बाद में कई लोग घायल हो गए तो वहीं एक महिला की मौद भी हो गई है फिरालेस बोड़े में अतना ही नमस्कार